एक अनदर अपडेट आ चुका है हमारे Poco F1 डिवाइस के लिए जिसका बेड़ नमबर आपको 20.5.29 देखने को मिल जाता है हेलो एर्विवन आई एम एम के एनिवर वाचिंग टेक आफिस वीडियों हम बात करने वाले हैं एम एंडी एफक्स के रोम के बारे में जो कि आजकर बहुत जादा पॉपलर होए है Poco F1 डिवाइस के यूजर के लिए क्योंकि यहां पर यूज कस्टुमाज़शन यूज प्रॉफरमेंस और काफी अच्छा सा एक्स्प्रियेंस देखने को मिल जाता है तक या वही सारे चीज़ें यहां पर भी देखने को मिलता है New Features के साथ या नहीं तो जलिए Find Out करते हैं यहां पर आपको About के सेशन में Android 10 देखने को मिल जाता है क्यों सब कुछ आप Android 10 पर ही हमें देखने को मिलता है तो यहां पर भी आपको Android 10 का Support मिलता है वन मंद और टू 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 नाइन का सेशन कर सकते हो यहां पर मैं फिलाद 6 जिला है जो वर्जन यूज कर रहा हूं बैक क्योड चलते हैं तो आपको Backup, Mover और Factory Set का Option देखने को मिल जाता है यहां पर एक्टा Option जो कि मैंने आपको पहले भी Explain किया है तो इसे हम बात में देखेंगे पहले हम बात करते हैं नए, Important और Improved Features की ओरे में ठीक है तो सबसे पहले चीज आपको देखने को मिल जाता है यहां पर D&D से रिगार्डिंग देखेंगे पहले D&D में जो देख ये यूज़ करने पे कुछ लोगों प्रॉलम आ रहा था तो यह फिक्स कर दिया गया है तो अब आपको प्रॉलम आता था पहले अगर आप D&D यूज़ करते सारे option देहने को मिल जाते हैं जो कि पहले हमें देहने को नहीं है तो ही यहाँ पर add कर दिया अनदर चेंज मेन्ट आपको देहने को मिलता है उन्दर नए आइनिमेशन देहने को मिल जाता है इस update के अंदर जो पाले से हल्का फोल्का मेंईसिंग था या तिए यहां पे डिएकन धेनी को मिलता है यहां सब्सक्राइब के तरफ से ही पोर्ट देहने को मिल जाता है इसका जो थीम का सपोर्ट है यहां पर चाहिना वाले जो ही थीम को मिलते हैं जो कि मुझे पसंद आता है बट आप चाहते हो इसे ग्लोबल की रूप में चेंज करना तक कुछ आपको बेवल्ड प्रोग को साथ एडिट बगरा करन यहां पर आगे रूप बरते हैं चेंज की बात करते हैं तो लॉक स्कीन के उपर वही सेम ओप्सन देहने को मिलता है लेकिन यहां पर जो लॉक स्कीन फॉर्मेट है लेटेस्ट ब्यूट के नुसार यहां पर जो टेक्ष्ट है इसे अनलिम्टेट कर दिया गया था बट यहां पर आपको कोई भी एक्ट्रा ओप्सन नहीं को नहीं मिलते हैं डिवलेस्ट बार वगए रहा बट यहां पर जो एक्ट्रा क्ष्टमाई से ने उसके बज़से मैं यहां पर स्पीड मीटर इनेबल कर रखा हूं जहां पर आप देखते तो बैटी दिखा रहा है कितना कुछ टेस्ट के साथ उसे फिक्स किया गया है साथ से साथ यहां पर जब भी आपर जो इसे कंट्रोल सेंटर को डिसेवल करके अगर मीवाई 11 का QS पैनल इनिवल करते थे तो यहां पर टाइमिंग है और साथ साथ यहां पर जिटना भी डेटा यूज हुआ है यह हमारा रि अगरा पर काफी अच्छा है और ड्रैमेंजमेंट मुझे इस वाद थो इसी कमी लगी है क्योंकि ज्यादा अप्लिकेशन इस वाभी ओपन नहीं है मेरे फिर भी 2.3GB है जो आ चुका है तो ड्रैमेंजमेंट में मुझे थो इसी गिडावट लगी है फिर्वियस के बेल्ट मिल सके और आप उसे जो वाच करके बेनेफिट वहीं पर सेम आपको जो कमी टेखनीकों मिल जाता है अंटूटू के स्कोर के अंदर क्योंकि यहां पर जो पहले के जितने में एमेंट एक से सभी में हमें 35 या 36 का स्कोर मिलता है जो कि इस प्रों के अंदर में 347 113 का देखन और पार की एकर वाचिंग यहां पर मिलता है कास का भी है और बाखे अधर का है हरा करते हो करते हो तो यहां पर भी युज़ कर पाएघन का काफी इसी पहले से डाउन देहने को मिला है कुछ performance increase बगएरा किया गया है अच्छी बात है यहां पर आपको आपको देहने को मिल जाता है जो कि आपको देहने को मिल जाता है आप अपने मर्जिन को साथ क्लिक कर सकते हो अगर इस setting को find out करना है इसके क्स्टमाइशन को चेंज करना है तो इसके लिए आपको आपको इसी बिल नबर के साथ देखने को मिल जाता है और इसके पहले एमाई रूम का भी अपडेट आया है और यू का भी अपडेट आया है तो उनकी भी वीडियो दे दिया है बट एमाई रूम का बर्ग था कुछ setting को लेकर तो उसका वीडियो मैंने इसकेप कर दिया था यहां पर आपका face unlock वगड़ा सब कुछ proper working है यहां पर जितने ही features है मैंने previous के वीडियो में explain किया है तो वही same features मिलता है कुछ भी यहां पर important extra add नहीं किया गया है मैंने find out किया सब कुछ पहला जैसा ही दिखा है तो फिर से explain करना भाई time pass ही होगा तो य एक another option नहीं को मिलता है इधर से जो कि आपको से customize कर सकते हो और किक बलते देहनी को मिले जाता है तो काफी अच्छा कासा motivation मिलता है इस drone की और से जो कि मुझे रियली में काफी जादा पसंद आया और इसका camera जो perfect working है कोई भी सूज आपको देहनी को नहीं मिलता है cameras regarding सारे features proper से काम करता है तो यहाँ पर मैंने आपको बता देगी इस drone के अंतर क्या कुछ plus point नहीं को मिलता है जो कि नए features add किये गए है और क्या कुछ से जो पहले के मकादर down गया है तो आपको वीडियो पसंद आये हो तो एक thumbs up ज़रूर दे और इसी दर के interesting video के लिए चैनल को subscribe करना न नहीं अगर आप already use कर रहे हो तो आपने क्या कुछ जो इसमें face किया problem और क्या कुछ advantage टेखनी को मिला आपको इस room में जरूर में साथ share करना ताकि मैं next video में maintain कर सकूँ तो मिलते हैं next video में कुछ special चीजों के साथ तब तक लिए बाबाए